दोस्तों आप में से बहुत सारे व्यूअर्स की ये प्रॉब्लम होती है कि भाई चैनल का नेम चेंज कर दिया, अब हमारा चैनल सर्च में नहीं आ रहा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप YouTube पर चैनल का नेम चेंज करते हो तो आपके चैनल पर कौन-कौन से इफेक्ट पड़ते हैं और उनका सही सॉल्यूशन क्या है, और अगर आपका चैनल सर्च में नहीं आ रहा तो सर्च में आप उसको कैसे ला सकते हो, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों हमारे चैनल पर नए काफी गिव अवे चल रहे हैं, लिंक मैंने कई वीडियो के आई बटन में दिए हुए हैं, जाकर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे उन चैनल की जो चैनल वेरीफाइड है, यानी अगर आपका चैनल पर हंड्रेड के से ज्यादा सब्सक्राइबर है और आपको वेरिफिकेशन टिक मार्क मिला हुआ है चैनल पर, अब इस कंडीशन में अगर आप अपना नेम चेंज कर देते हो, मेरा मतलब आप चैनल का नेम चेंज कर देते हो, तो यहां पर जो आपका वेरिफिकेशन बैज है वो छिन जाएगा। उसको वापस पाने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब करते हैं सॉल्यूशन की बात। वापस पाने के लिए आपको दोबारा से रीअप्लाई करना पड़ेगा वेरिफिकेशन बैज के लिए, और YouTube खुद देखेगा, YouTube की जो इंटरनल टीम है वो देखेगी कि अब आपको वेरिफिकेशन बैज दिया जाना चाहिए या नहीं। अगर आपका चैनल जो है वो बिल्कुल सही होगा YouTube की गाइडलाइन के हिसाब से, जो भी उनकी गाइडलाइन होती है, तो आपको वापस से वेरिफिकेशन बैज मिल जाएगा और उनको लगेगा कि अब नहीं मिलना चाहिए तो आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आपको रीअप्लाई तो करना ही पड़ेगा। ये तो एक प्रॉब्लम हो गई, एक सॉल्यूशन हो गया। अब दूसरी प्रॉब्लम, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जल्दबाजी में अपना चैनल क्रिएट कर लेते हैं कुछ भी नेम से, और उनके बाद क्या होता है कि उस नेम से ऑलरेडी बहुत सारे चैनल पहले से होते हैं, तो यहाँ पे कुछ दिक्कतें आती है, जैसे उनको अपना यूआरएल नहीं मिलता, कस्टम यूआरएल, या उनको लगता है कि यार इस नेम से तो पहले से ही पॉपुलर चैनल है। मान लीजिए आपने कोई भी चैनल बनाया, कुछ भी एक्स वाई जेड, उस नाम से पहले से चैनल है यूट्यूब पर और वो आपसे ज्यादा पॉपुलर है, आपसे ज्यादा उनकी इंगेजमेंट है, ऑडियंस है, तो उनके चैनल हमेशा सर्च में आते हैं, आपके नहीं आते। ऐसी कंडीशन में अब आप क्या करते हो, खुद के चैनल का नेम चेंज कर लेते हो, लेकिन आपका चैनल अब रैंक नहीं कर रहा, तो आप सोचते हो यार अब मैं क्या करूं, तो ये तो एक प्रॉब्लम हो गई। अब दूसरी इसका सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए अगर आप अपने चैनल का नेम चेंज करते हो तो सबसे पहले जो अपना नया वाला जो नेम है आपका, उसको आपको अपने जो डिफॉल्ट कीवर्ड होते हैं ना, जो डिफॉल्ट कीवर्ड होते हैं चैनल के कीवर्ड, उस चैनल के कीवर्ड के अंदर आपको डालना ही डालना है, और जितनी भी आपकी वीडियो है उनके टैक्स में अपने नए चैनल का नेम डाल देना है, यानी चैनल का जो भी नेम है वो नया डाल देना है। जैसे मान लीजिए मेरा चैनल का नाम है technical yogi, तो मैंने क्या कर रखा है, technical yogi के कीवर्ड को अपनी हर वीडियो के टैग में डाल रखा है, और मेरे चैनल के जो डिफॉल्ट कीवर्ड है उसमें भी डाल रखा है, जो डिफॉल्ट कीवर्ड होते हैं उसमें भी डाल रखा है चैनल कीवर्ड के अंदर। अब अगर मान लीजिए मुझे मेरे चैनल का नेम चेंज करना है, तो पहली बात तो मुझे वेरिफिकेशन के लिए दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा, और मेरा चैनल क्या है technical yogi के नाम से तो रैंक कर रहा है लेकिन दूसरे नाम से नहीं करेगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो दूसरा नया कीवर्ड है जिस नाम से मैंने चैनल अब बनाया नया, लेटेस्ट मैंने चेंज किया है, उस नेम को मेरे को हर वीडियो के टैग में डालना पड़ेगा और यहाँ पे डिफॉल्ट जो कीवर्ड है उसके अंदर भी डालना पड़ेगा। ये सारे काम आप करोगे तो आपका चैनल भी सर्च में आने लग जाएगा। अदरवाइज होता क्या है कि आप चैनल का नेम चेंज कर लेते हो, ये सब नहीं करते हो तो बहुत सारे दिनों तक क्या होता है, पुराने नेम से चैनल सर्च में आने लगता है, नए से नहीं आता। धीरे धीरे क्या होता है, दोनों नेम से सर्च में आने लग जाता है, तो ये दिक्कतें रहती है। अच्छा, एक चीज और बता देता हूं, आपको पहले ही ध्यान में रखना है, इससे आपको चैनल का नेम कभी चेंज नहीं करना पड़ेगा। जब भी आप चैनल क्रिएट करते हो ऐसा नेम चुनो कि इस नेम से पहले से किसी ने कस्टम यूआरएल लिया तो नहीं है। अब ऐसा हम कैसे देख सकते हैं, मान लीजिए आपका कोई चैनल है, जैसे कि इंडियन टेक करके कोई चैनल है, सपोज ये नेम है, इसको आप चैनल बनाना चाहते हो इंडियन टेक के नेम से, सपोज मान लीजिए, तो हमको क्या करना है, YouTube dot com forward slash Indian tech इस तरह से सर्च करके देख लेना कि कोई चैनल आता है कि नहीं आता है। अगर कोई चैनल आता है मतलब सामने वाले ने पहले ही इस नाम से यूआरएल लिया हुआ है, तो इस नाम से हमें चैनल ही नहीं बनाना है, अदरवाइज आगे हमको यूआरएल लेने में प्रॉब्लम आएगी। और अगर कोई भी रिजल्ट नहीं आता है, बताता है कि भाई कोई भी ऐसा चैनल उनको नहीं मिला, मतलब इस नाम से यूआरएल नहीं लिया हुआ, तो आप अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आप जिस नाम से चैनल क्रिएट कर रहे हो उस नाम से अगर पहले से कोई और भी चैनल है, भले उन्होंने यूआरएल लिया हो नहीं लिया हो, लेकिन पहले से चैनल है और उनके पास ऑडियंस है, एंगेजमेंट है, तो फिर उस नेम से चैनल मत बनाओ, अदरवाइज आपको बाद में नेम चेंज करना पड़ेगा और फिर आपको ये दिक्कतें आएंगी और फिर जो सोल्यूशन मैंने आपको बताया वो सब आपको करना पड़ेगा। तो यार ये बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था चैनल का नेम चेंज करने पर क्या क्या इफेक्ट पड़ता है, क्या क्या सॉल्यूशन है। तो I think इस वीडियो में सब कुछ क्लियर हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करना है। इसी तरह के वीडियोज मैं हमेशा आपके लिए बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। रुक जा।